तो अगला एक्सरसाइज वन एफ़ है ना?
जी सर।
तो एक्सरसाइज वन एफ़ को शुरू करने से पहले दो चीज़ें सीखना है, दो अवधारणाएँ सीखनी है, दो कॉन्सेप्ट सीखना है। क्या सीखना है? दो कॉन्सेप्ट। कब? एक्सरसाइज वन एफ़ को स्टार्ट करने से पहले, ठीक ना? कक्षा आठ में एक्सरसाइज वन एफ़। दो कॉन्सेप्ट हैं C O N C E P T यानी कि दो अवधारणाएँ हैं। कौन सी दो अवधारणाएँ हैं? एक अवधारणा है तत्समक अवयव का, तत्समक अवयव सीखना है, और दूसरी अवधारणा है प्रतिलोम, ठीक ना?
योग का।
एक अवधारणा है तत्समक अवयव, दूसरा अवधारणा है प्रतिलोम।
प्रतिलोम
तत्समक, पहले इस पे ध्यान देंगे, तत्समक दो शब्दों से मिलकर के बना है, ठीक ना? एक है तत्, या बोलने इसको तद, ऐसे भी बोलने, और दूसरा समक। तत् मतलब उसकी या उसका या उसके, ठीक ना?
जी।
और समक मतलब दिखाई देना, ठीक ना? जैसे सम अगर निकाल लें इसको, सम मतलब होता है समान, ठीक ना? समान यानी उसकी जैसा दिखाई देना। कोई एक वस्तु है उसकी जैसा कोई दूसरी वस्तु दिखाई दे रही है तो हम बोल सकते हैं तत्समक है, ठीक है ना? और अवयव मतलब तत्व बोल लें या गुण बोल लें, अवयव बोल लें तत्व या गुण बोल लें, ठीक ना? यानी किसी संख्या का एक ऐसा गुण जिसमें कोई एक संख्या लिखी हुई है तो उसी संख्या के जैसा दिखाई देना। मतलब जैसे मान लो कोई पाँच कोई गिनती है, इधर भी पाँच है, तो ये दोनों एक दूसरे के तत्समक हो गए, ठीक ना?
जी। जी।
अब तत्समक में भी दो चीज पढ़ते हैं, एक योग का तत्समक अवयव, एक गुणा का तत्समक अवयव, ठीक ना? तत्समक अवयव में भी दो चीजें पढ़ते हैं, एक होता है योग का तत्समक अवयव, एक होता है गुणा का तत्समक अवयव।
तस्मिक
योग का तत्समक अवयव मतलब कोई ऐसी संख्या जिसमें किसी ऐसी संख्या को जोड़ दिया जाए कि उसका परिणाम सेम सेम दिखाई दे, एक जैसा दिखाई दे। तत्समक मतलब एक जैसा दिखाई देना ना। और योग का तत्समक अवयव मतलब ये कि किसी संख्या में ऐसी संख्या जोड़ दिया जाए कि परिणाम एक जैसा ही दिखाई दे। मतलब अगर कोई संख्या x है तो इसमें ऐसा क्या जोड़ देंगे कि इसका उत्तर सेम सेम यानी कि x ही दिखाई दे।
बताओ।
सर एक्स जोड़े एक जोड़ेंगे।
X में ऐसी कौन सी संख्या जोड़ दिया जाए कि उसका परिणाम तत्समक हो, यानी एक जैसा ही दिखाई दे।
शून्य शून्य सर।
शून्य जोड़ेंगे ना, यानी x में
जी।
शून्य।
शून्य जोड़ेंगे तो इसका उत्तर जो है x ही मिलेगा, यानी कि सेम टू सेम मिलेगा, यानी कि तत्समक मिलेगा।
जी।
इसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में?
कॉन्स्पेक्ट।
अच्छा ये तो कॉन्सेप्ट तो हो ही गया, तत्समक इंग्लिश क्या हो गया? दिया है बुक में? नहीं दिया ना। अब जैसे योग का तत्समक अवयव में मान लो ये है चार बटे पाँच कोई परिमेय संख्या है, तो चार बटे पाँच का योगात्मक तत्समक अवयव क्या होगा?
चार बटे पाँच गुणे पाँच बटे चार।
चार बटे पाँच में योग का तत्समक अवयव मतलब कि चार बटे पाँच में जीरो जोड़ दिया जाए ताकि अंतिम परिणाम चार बटे पाँच ही मिल जाए, ठीक ना।
जी सर।
तो तत्समक अवयव में एक था योग का तत्समक अवयव, एक था गुणा का तत्समक अवयव। <clears throat> गुणा का तत्समक अवयव मतलब किसी संख्या में कौन सी ऐसी संख्या का गुणा किया जाए कि उसका अंतिम परिणाम सेम सेम दिखाई दे, एक जैसा दिखाई दे। तत्समक मतलब एक जैसा दिखाई देना, ठीक ना। और गुणा का तत्समक अवयव मतलब किसी संख्या में कौन सी संख्या का गुणा किया जाए कि उत्तर वही चीज आ जाए, वन गुणा किया जाए ना,
वन
जी।
यानी कि x में वन का गुणा किया जाए तो उत्तर वन ही आ जाएगा, नो सॉरी एक्स ही आ जाएगा ना। तो ऐसे क्वेश्चन एक्सरसाइज में पूछा जाएगा कि चार बटे पाँच का योग का तत्सम, गुणा का तत्समक अवयव बताइए। तो चार बटे पाँच में एक का गुणा करेंगे तो हमें चार बटे पाँच ही मिल जाएगा।
मिल जाएगा।
तो ये था योग का तत्समक अवयव और गुणा का तत्समक अवयव। और दूसरा कॉन्सेप्ट क्या पढ़ना है?
प्रतिलोम।
प्रतिलोम पढ़ना है। ये समझ में आ गया होगा ना।
जी।
और दूसरा कॉन्सेप्ट पढ़ना है प्रतिलोम। प्रतिलोम, प्रतिलोम की इंग्लिश क्या होती है? Inverse, I N V E R S E, ठीक ना। इसमें भी दो चीजें पढ़ना है, एक योगात्मक प्रतिलोम, एक गुणात्मक प्रतिलोम। योगात्मक प्रतिलोम, दूसरा
गुणात्मक प्रतिलोम।
गुणात्मक प्रतिलोम। प्रतिलोम मतलब उल्टा कर देना कुल मिला के, ठीक ना।
जी।
जैसे योगात्मक प्रतिलोम मतलब क्या होगा? विलोम। प्रतिलोम मतलब होता है क्या? विलोम, ठीक ना, विलोम। जैसे दिन का विलोम क्या होगा?
रात।
रात होगा ना, लड़का का विलोम लड़की होगा।
जी। जी।
ऐसे प्रतिलोम मतलब होता है विलोम, ठीक ना। और विलोम मतलब उल्टा, प्रतिलोम मतलब विलोम होता है या फिर कहते हैं उल्टा, ठीक ना।
जी।
जैसे एक का उल्टा क्या होगा?
एक उल्टा सर।
जीरो होगा कुल मिला के ना।
यानी कोई भी संख्या का उल्टा ज़ीरो ही होगा, ठीक ना? जैसे योगात्मक प्रतिलोम मतलब क्या होता है? किसी ऐसी संख्या में कोई ऐसी संख्या जोड़ दिया जाए कि अंतिम परिणाम ज़ीरो आ जाए, ठीक ना?
जी।
योगात्मक प्रतिलोम मतलब क्या होगा? किसी संख्या में एक ऐसी संख्या जोड़ दी जाए कि उसका अंतिम परिणाम ज़ीरो आ जाए, ठीक ना? और योग का तत्समक अवयव में क्या था?
कोई
तत्समक, यानी एक साथ एक जैसा दिखाई देना ना?
जी।
यानी किसी ऐसी संख्या में ऐसी संख्या जोड़ दिया जाए, यानी कि ज़ीरो जोड़ दिया जाए कि अंतिम परिणाम वही मिलेगा। जबकि प्रतिलोम, योगात्मक प्रतिलोम मतलब क्या होता है? किसी संख्या में एक ऐसी संख्या जोड़ दिया जाए कि अंतिम परिणाम ज़ीरो मिल जाए, यानी एक जैसा दिखाई देने वाला तत्समक होगा और बिल्कुल अलग दिखाई देने वाला, विलोम दिखाई देने वाला प्रतिलोम होगा।
जी।
जैसे किसी संख्या में कौन सी संख्या जोड़ी जाए, किसी संख्या में कौन सी संख्या जोड़ी जाए कि अंतिम परिणाम ज़ीरो मिल जाए।
Zero X
X
x है कोई संख्या, इसमें कौन सी संख्या जोड़ी जाए, यहाँ पे कौन सी संख्या लिखी जाए कि अंतिम परिणाम ज़ीरो हो जाए?
One.
One
X
Minus x, x में माइनस एक्स को जोड़ा जाए तो अंतिम परिणाम ज़ीरो होगा। कैसे? एक्स प्लस माइनस एक्स बराबर ज़ीरो
जी।
ना। तो योगात्मक प्रतिलोम मतलब होता है किसी संख्या में ऐसी संख्या जोड़ दिया जाए कि उसका अंतिम परिणाम ज़ीरो हो जाए। यानी सरल शब्दों में बोलें तो कोई भी अगर संख्या x लिखी हुई है, इसका योगात्मक प्रतिलोम माइनस एक्स हो जाता है। कोई संख्या मान लो ऐसे माइनस में लिखी हुई है, इसका योगात्मक प्रतिलोम प्लस में हो जाता है।
जी।
यानी कि कोई अगर संख्या पाँच लिखी हुई है और इसका योगात्मक प्रतिलोम पूछे तो माइनस पाँच हो जाएगा। कोई संख्या मान लो माइनस चार लिखी हुई है, इसका योगात्मक प्रतिलोम बोले तो चार हो जाएगा।
जी।
यानी कोई संख्या प्लस में है, उसका योगात्मक प्रतिलोम माइनस में हो जाएगा। कोई संख्या प्लस में है तो उसका योगात्मक प्रतिलोम माइनस में हो जाएगा। यानी कि जस्ट उल्टा, प्लस है तो माइनस कर दो उसे ना। जबकि तत्समक में क्या था, एक जैसा दिखाई देना।
जी।
किसी संख्या में ऐसी संख्या जोड़ना है कि उत्तर एक जैसा दिखाई दे, तो x में हम एक ज़ीरो जोड़ दे रहे थे तो एक जैसा दिखाई दे रहा था। जबकि योगात्मक प्रतिलोम में है कोई ऐसी संख्या जोड़ दिया जाए कि ज़ीरो आ जाए अंतिम परिणाम, तो हरदम चिन्ह उल्टा लगा देंगे।
जी।
अगर प्लस में कोई संख्या है तो माइनस में वो संख्या हो जाएगी और इन दोनों को जोड़ देंगे तो अंतिम परिणाम ज़ीरो आ जाएगा।
जी।
और अगला है प्रति गुणात्मक प्रतिलोम।
जी।
यानी गुणात्मक प्रतिलोम मतलब किसी ऐसी संख्या में या किसी भी संख्या में ऐसी संख्या का गुणा कर दिया जाए कि अंतिम परिणाम कितना आ जाए, एक आ जाए, ठीक है ना, ज़ीरो आ जाए नहीं एक आ जाए,
एक हज़ार। जी।
इस वाले में ज़ीरो आ जाए अंतिम परिणाम। गुणात्मक प्रतिलोम में किसी संख्या में ऐसी संख्या का गुणा कर दिया जाए कि अंतिम परिणाम एक आ जाए।
जी।
यानी कि कोई संख्या है x, इसमें कौन सी संख्या का गुणा करेंगे कि अंतिम परिणाम एक आ जाए?
एक्स।
या मोटी बुद्धि वाला बात हर समय गलत है। X में x के गुणा कर देवे तो एक आई
एक शून्य।
एक के गुणा करें।
एक के गुणा करना
एक से हाँ।
जी सर।
x में एक का गुणा करेंगे तो अंतिम परिणाम x में एक बटे x का गुणा करेंगे तो अंतिम परिणाम एक आएगा।
ये करता एक सौ तो आओ।
नहीं नहीं, x में एक बटे x का गुणा करेंगे तो अंतिम परिणाम एक आएगा ना, क्योंकि x x cut जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक ना।
जी।
अगला एग्जाम्पल, जैसे मान लो कोई संख्या है x बटे y के रूप में, इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या हो जाएगा, y बटे x, क्योंकि इन दोनों का गुणा करेंगे तो एक आ जाएगा ना।
वन बटे जी।
जी।
कोई संख्या है मान लो तीन बटे सात, इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, सात बटे तीन, क्योंकि इन दोनों का गुणा करेंगे तो एक आ जाएगा।
सात बटे तीन।
यानी किसी संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम वह संख्या होती है जिसमें इन दोनों संख्या का आपस में गुणा कर दिया जाए तो अंतिम परिणाम एक आ जाए। इसको बोलते हैं इनवर्स इंग्लिश में। अब एक्सरसाइज बोलो, एक्सरसाइज में क्या क्या सवाल है बोलो।
कितना में सवाल बोला?
कौन वाला है?
हमें दे दे यार, तुमका यही ना पता है कौन वाला सवाल है, अब पढ़े बैठे हैं।
तेरह माइनस छः बटा सात।
माइनस छः बटा सात।